जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं बिग बैश लीग के बारे में, बट ये वुमेन्स का बिग बैश लीग है तो इस लीग का मैच नंबर वन होने वाला है जो आज ही स्टार्ट होने वाला है। Sydney Sixer versus Melbourne Stars के बीच में यह पहला मुकाबला खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच की आज पाँच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूँ, जिसके मदद से आप हर हेड टू हेड एस और जी एल जीत पाएंगे दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे और इस बिग बैश लीग में आप अच्छा खासा विनिंग करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे। लगातार दोस्तों रेगुलर वीडियो आएगी और रेगुलर आप विनिंग करेंगे हमारे चैनल के साथ, तो हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे दोस्तों। आज जो वीडियो मिलेगी उसमें पांच टीम आपको मिलेगी, जिसमें से एक टीम आपको हेड टू हेड की मिलेगी, एक टीम आपको एसएल की मिल जाएगी और तीन टीम आपको जीएल की मिल जाएगी। तो कुल मिलाकर आपको पाँच टीम मिलेगी जो आपको जिताने के लिए तैयार है दोस्तों। मैं पूरी एनालिसिस करके मैं टीम बनाता हूँ जिससे आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग होने में आसानी होती है दोस्तों। तो हमारे वीडियो में बने रहेंगे, हर एक वीडियो के पार्ट को देखेंगे, हर एक यहाँ पे जो मैं टीम दूंगा उसको देखेंगे, किसको कहाँ पे लगाना वो भी देखेंगे और अच्छे से वीडियो को समझेंगे दोस्तों। और अगर हमारे चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा दोस्तों। इस चैनल में आपको 100% winning team मिलती है, आप कहीं से भी कंपेयर कंपेयर कर सकते हैं। तो कंपेयर करेंगे आप कहीं से भी तो हमारे टीम हमेशा आपके लिए हंड्रेड परसेंट आपके लिए यूज़फुल होती है, तो वो ध्यान में रखेंगे। अब चलता हूं दोस्तों, जो मैं पहली टीम बना कर रखा हूं हेड टू हेड की, उसको मैं पहले बना कर दिखाऊंगा। उसके बाद दोस्तों चार टीम और मेरी रहेगी, उसको भी आप देख सकते हैं, वहाँ से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो मैं दोस्तों हेड टू हेड की टीम में कीपर के सेक्शन में यहाँ पे ए हेली को रख रहा हूँ। आप दोस्तों एन फालतूम को भी रख सकते हैं, बट ये ग्रैंड लीग के प्लेयर है, स्मॉल लीग के प्लेयर नहीं है। यहाँ पे दोस्तों मैं एम लिनिंग को रखा हूँ, ए विलानी को रखा हूँ दोस्तों, एस वर्मा। आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों बिग बैश लीग में जो वुमेन्स वाली बिग बैश लीग होते हैं वहाँ पे इंडियन प्लेयर भी पार्टिसिपेट करते हैं, तो इंडियन प्लेयर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे इस बिग बैश लीग में। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एस वर्मा, ई वर्न्स को रखा है। तो आप चाहे दोस्तों यहाँ पे आप ई वर्न्स को हटा के भी सकते हैं, बट आप रहने दीजिए, हेड टू हेड की टीम में ज़्यादा रिस्क आपको नहीं लेनी है। तो इन चारों के साथ जाइए, आपको ए लेनिंग भी दिख जाएंगे और एम बाउंसियर दिख जाएंगे, जो भी आपको ग्रैंड लीग में रखनी है, चाहे इनको स्मॉल लीग में भी रख सकते हैं एम बी को दोस्तों। अब चलते हैं ऑलराउंडर के सेक्शन में। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बड़ा चेंज किया हूँ, यहाँ पे ई पैरी को मैंने नहीं रखा है। आप दोस्तों कुछ तिगड़म लगा के एन बॉल्टन के जगह पे आप एन पैरी को रख सकते हैं, मतलब ई पैरी को रख सकते हैं, जिससे आपको और भी फर्दर फायदा होगा। क्योंकि दोस्तों हेड टू हेड की टीम है, ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं करनी चाहिए और दोस्तों ज़्यादा चेंजेस करिएगा तो आपको थोड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है, तो वो ध्यान में रखेंगे। तो ये चलते हैं दोस्तों बॉलिंग के सेक्शन में। तो बॉलिंग के सेक्शन में आप बा, बात करें तो बॉलिंग के सेक्शन में दोस्तों यहाँ पे मैंने ई ओसबॉर्न को रखा है, एल स्मिथ को भी रखा है और आर यादव को रखा है, राधा यादव दोस्तों, जो कि शानदार बॉलिंग करते हैं। आपको पता ही होगा कि इंडिया की तरफ से खेलते हैं और शानदार बॉलिंग करते हैं, तो वो ध्यान में रखेंगे दोस्तों। आपके जगह पे यहाँ पे आपके दोस्तों एम कैम्पेबल को भी रख सकते हैं और टी फिनटॉफ को भी रख सकते हैं, एम ब्राउन को भी रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये सब ग्रैंड प्लेयर की टीम है, मतलब ग्रैंड ग्रैंड टीम जो होती है, जो ग्रैंड लीग के प्लेयर होते हैं वो हैं दोस्तों। आप इन्हीं प्लेयर के साथ जाएं, आपको फ़ायदा मिल जाएगा। टीम प्रीव्यू कर ले तो मैंने कप्तान देख रहे हैं दोस्तों कि गार्डनर को बनाया है। जो गार्डनर है दोस्तों लगातार परफॉर्मेंस देते हैं, आपको पता ही है वुमेन्स टी ट्वेंटी के ये विराट कोहली है दोस्तों। लेकिन ये बॉलिंग भी करते हैं, आपको ये पता होना चाहिए, बॉलिंग भी करते हैं और ये बैटिंग भी करते हैं। तो वुमेन्स वाले टी ट्वेंटी में आपको ये पता रहना चाहिए दोस्तों कि जो बैटिंग करते हैं ओपनिंग ना, वो बॉलिंग भी करने आ जाते हैं, जिससे आपको और भी फर्दर फायदा होता है चुनने में प्लेयर्स दोस्तों, क्योंकि वही आपके बॉलिंग करेंगे, बैटिंग करेंगे, आपको विकेट्स और रन एक तरफ से, मतलब बैटिंग से नहीं चलेंगे तो बॉलिंग से चलेंगे, बॉलिंग से नहीं चलेंगे तो बैटिंग से चलेंगे। वो ध्यान में रखकर अपना टीम बनाएंगे, आपको 100% विनिंग हो जाएगी। तो ये मेरी पहली टीम है जिसको आपको हेड टू हेड में लगानी है दोस्तों। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ। तो दोस्तों दूसरी टीम आप देख लेते हैं जो आपको आपको एसएल में लगानी है, और भी फर्दर पाँच टीम है मेरी, तो वो ध्यान में रखेंगे। तो ये मेरी दूसरी टीम है जिसको आपको एसएल में लगानी है दोस्तों, जहाँ पर मैंने ए हेली को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने लिनिंग को बनाया है। अगर चेंज करना चाहेंगे तो इनको भी आप कप्तान बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर सेम टीम से चले जाएंगे। इस टीम को आपको एसएल में लगानी है, वो ध्यान में रखेंगे। अब चलते हैं दोस्तों तीसरी टीम की तरफ जो कि ग्रैंड लीग की टीम है। यहाँ पे मैंने बहुत ही बड़े बड़े चेंजेस किए हैं। कप्तान यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, मैंने एल स्मिथ को बनाया है, वाइस कप्तान एस वर्मा को बनाया है। थोड़ा सा रिस्क लेते हुए थोड़ा सा मैंने अभी कम प्लेयरों को जो मैंने कम टीमों में रखेंगे आपके अपोनेंट्स, उनको मैंने बनाया है दोस्तों कप्तान और वाइस कप्तान। ये चलेंगे तो आपको एक तरफा विनिंग हो सकती है। अगर यहाँ पे टॉप के बल्लेबाज और टॉप के प्लेयर नहीं चलेंगे इस मैच में, तो अगर यहाँ पे आपके थोड़े से कम पॉइंट वाले क्रेडिट वाले प्लेयर चलेंगे तो आपको फ़ायदा हो जाएगा ग्रैंड लीग में। तो ग्रैंड लीग की टीम इसी तरह बनाई जाती है दोस्तों, अगर ग्रैंड लीग जीतनी है तो। तो ये टीम आपको लगानी है जीएल में दोस्तों। अब चलते हैं चौथी टीम की तरफ। तो ये चौथी टीम है दोस्तों, इसको भी मैंने बहुत ही ज़्यादा रिस्की बना दिया है। हालांकि वाइस कप्तान मैंने गार्डनर को बनाया है, लेकिन कप्तान एन बोल्टन को बनाया है। आप चाहें तो दोस्तों यहाँ चेंजेस कर सकते हैं, कप्तान ई बर्न्स को भी बना सकते हैं या फिर दोस्तों एम ब्राउन को भी बना सकते हैं। वो विकेट्स लेंगे आपको अच्छा खासा। और दोस्तों एक बात ध्यान रखेंगे, इनमें जो टीम दे रहा हूँ इनमें से कोई चेंजेस होंगे, कोई प्लेयर नहीं खेलेंगे तो मैं अपडेट आपको टेलीग्राम पर करूँगा, तो वहाँ ज़रूर जुड़ जाएंगे। तो ये मेरी पाँचवीं टीम, चौथी टीम थी। अब चलते हैं पाँचवीं टीम की तरफ जो कि आखिरी टीम है, जहाँ पर मैंने राधा को वाइस कप्तान और कप्तान दोस्तों ऑसबर्न को बनाया है। ई ऑसबर्न को मैंने कप्तान बनाया है। आप चाहें तो दोस्तों एम ब्राउन को भी वाइस कप्तान बना सकते हैं, वो भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। हालांकि दोस्तों ज़्यादा चेंजेस आप नहीं करिए, यहाँ पे सेम टीम से जाइए, आपको फ़ायदा मिल जाएगा। तो ये टीम आपको जीएल जिता सकती है। तो जीएल जिताने वाली टीम आपकी हो जाएगी पाँच, क्योंकि दोस्तों ऊपर वाले जो हेड टू हेड की टीम दी मैंने दी है और दोस्तों एसएल की टीम दी है उसको भी जीएल में लगानी है। तो कुल मिलाकर आपको पाँच टीम होती है, पांचों टीमों को आपको लगानी है अगर हंड्रेड परसेंट विनिंग चाहते हैं तो। तो हंड्रेड परसेंट विन करिए दोस्तों पांचों टीमों को लगाकर। और पूरे बिग बैश लीग में विन करना चाहते हैं आईपीएल में विन करना चाहते हैं, आईपीएल तो खत्म होने वाला है, फिर से आ सकता है, मतलब आपके जो world T twenty world cup start होने वाला है उसमें विन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़िए दोस्तों, हमारे इंस्टाग्राम ग्रुप से जुड़िए, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए और हमसे जुड़िए दोस्तों। हमारे चैनल को SUBSCRIBE करिए, थोड़ा सा वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और 100% winning team आपको मैं हमेशा देता रहूं, जिससे आप 100% विनिंग करते रहें, आप कभी लॉस में ना रहें। तो नहीं लॉस में रहना चाहते तो हमसे जुड़ जाइए और 100% विनिंग करिए दोस्तों। तो मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।